Hello friends, welcome to our YouTube channel study pre questions. Friends, इस वीडियो में हम नागपुरी का जो साहित्यिक निबंध पढ़ना है ग्रेजुएट लेवल का सिलेबस में, उसको पढ़ेंगे और उसमें जो पहले कवि है प्रफुल्ल कुमार राय जी के बारे में, इनका जीवन परिचय को पढ़ेंगे और इनकी जो महत्वपूर्ण रचनाएं हैं ये सारा कुछ पढ़ना है साहित्यिक निबंध में। तो प्रफुल्ल कुमार राय जी के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो जो सिलेबस वायरल हुआ था उसमें दो पुस्तक का नाम दिया गया था, एक था आधुनिक नागपुरी कवि मनक साहित्यिक परिचय और दूसरा पुस्तक है बीपी केसरी जी का नागपुरी कवि और उनका काव्य। ये दोनों पुस्तक को हम में जो भी इनके बारे में दिया गया है दोनों को हम लोग पढ़ेंगे, क्योंकि देखिए कोई क्वेश्चन छूटना नहीं चाहिए। और जो है दोनों पुस्तक का नाम आया है तो हम कोशिश कर रहे हैं कि दोनों पुस्तक के बारे में क्या-क्या लिखा हुआ है और क्या-क्या दोनों में कुछ कुछ सीखने को मिलेगा और क्वेश्चन हो सकता है कहीं से भी पूछा जा सकता है, इसलिए हम लोग दोनों पुस्तक में जो कुछ भी दिया गया है उसको पढ़ेंगे और इसी वीडियो में इसका क्वेश्चन आंसर भी करेंगे। और ये फ्री वीडियो है यूट्यूब में, जो लोग अभी तक क्लास से नहीं जुड़े हैं वो हमारा ऐप है स्टडी प्री क्वेश्चन ऐप, इसको प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए। या आपको कोई भी दिक्कत हो रहा है तो 8409006632 इसमें कॉल करके क्लास के बारे में पूछ सकते हैं, क्योंकि देखिए क्लास उसमें अब 80% कंप्लीट हो चुका है और यूट्यूब में आपको इधर उधर क्लास करने में कोई आपको कंप्लीट क्लास करा भी, करा भी नहीं रहा है। तो आपको क्या करना है, क्लास से जुड़ जाना है। प्राइस भी अभी बहुत कम है, तो ऐप डाउनलोड कीजिए स्टडी प्री क्वेश्चन, या आपको कोई भी दिक्कत है तो इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि ये हो सकता है यूट्यूब में ये आखिरी वीडियो है मेरा, इसके बाद कोई भी वीडियो यूट्यूब में नहीं आएगा, सारा ऐप में ही आएगा। तो चलिए देखते हैं प्रफुल्ल कुमार राय जी के बारे में। पहले हम लोग देखेंगे आधुनिक नागपुरी कवि मनक साहित्यिक परिचय जो पुस्तक है उसमें इनके बारे में क्या दिया गया है। तो इनका जीवन परिचय देखेंगे। तो प्रफुल्ल कुमार राय का जन्म 8 फरवरी 1932 ईस्वी के पहाड़ बंगरू में एक ठो साधारण वैद्य ब्राह्मण घरे होए रहे। तो इनका जो जन्म है 8 फरवरी, फरवरी 1932। देखिए इनका जन्म के बारे में जो है बहुत ज़्यादा इधर दो तीन पुस्तक हम देखें सब में अलग-अलग दिया गया है। तो इस पुस्तक में जो है 8 फरवरी 1932 दिया गया है और अभी जो और एक पुस्तक से पढ़ाएंगे उसका नाम है नागपुरी कवि और उनका काव्य, उसमें जो है इनका जन्म दिया गया है 8 दिसंबर 1920 ईस्वी दिया गया है। देखिए कितना डिफरेंस है 1932 और 1920। और पिछला बार जब हम लोग बनकेवरा पढ़े थे तो उसमें एक लेख पढ़े थे, तो उसमें क्या दिया था 8 फरवरी 1926। अब बताइए तीन तीन इनका बर्थ दिया हुआ है, अब कहाँ से क्या पढ़ेंगे। अब बहुत हम इसमें छानबीन किए तो हमको ज़्यादा सूटेबल जो है 1926 ही लगा, क्योंकि उनका मैट्रिक जो, जो सातवां क्लास पास लिखा गया है वो 1938 के आसपास 38-39 में लिखा गया है। तो 32 में अगर पैदा होते तो अड़तीस उनचालीस में वो सातवां क्लास में नहीं होते। तो मुझे लगता है कि ये उनका जन्म जो है ये 1926 वाला ही सही है, लेकिन हम लोग को जो दोनों बुक पढ़ना है उसमें ये 1926 नहीं है, एक तो 1932 है और एक तो 1920 है। तो मेरा काम है जो जो लिखा हुआ है उसको बतला देना, बाकी आपके ऊपर है। आप लोग सब एकजुट होकर JSSC पहले भी जा सकते हैं और जितना भी कन्फ्यूजन है उसको दूर कर सकते हैं। तो प्रफुल्ल कुमार राय का जन्म जो है 8 फरवरी 1932 के पहाड़ बंगरू में एक ठो साधारण वैद्य ब्राह्मण घरे हो रहे। तो उनका जो जन्म है 8 फरवरी 1932 ईस्वी को पहाड़ बंगरू में एक साधारण वैद्य ब्राह्मण ब्राह्मण घर में हुआ था। पहाड़ बंगरू सिसई में पड़ेला जे अब गुमला जिला में आयला। तो पहाड़ बंगरू उस समय जो था रांची में पड़ता था, अब ये गुमला जिला में आता है जो कि सिसई में है, सिसई गुमला जिला में पड़ता है। इनका जिंदगी का सांझ 6 फरवरी 1991 ईस्वी में होला। तो इनका जिंदगी का सांझ यानी कि इनका ज़िंदगी का शाम यानी कि इनकी मृत्यु जो है 6 फरवरी 1991 ईस्वी को हुआ था। और जो और एक पुस्तक है उसमें सात फर-, सात फरवरी या 8 फरवरी अभी आगे देखेंगे। तो यही थोड़ा सा इसी में थोड़ा सा कन्फ्यूजन है जन्म में, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। जे नागपुरी कविता जगत कर बहुत बड़ कवि कहल जाए ना, ये जो है नागपुरी कविता जगत के बहुत बड़े कवि कहे जाते हैं प्रफुल्ल जी। छुआ बेरा से इनकर विशेष लगाव नागपुरी से रहे और बचपन के समय से ही इनका विशेष लगाव जो है नागपुरी से था। राय जी अपन जिंदगी में बहुत संघर्ष कर रहे हैं। तो राय जी जो थे प्रफुल्ल कुमार राय जी, वो अपना ज़िंदगी में बहुत ही संघर्ष किए थे। शिक्षा इनका देखेंगे, राय जी बहुत तकलीफ से शुरू में देहाते कर स्कूल में पढ़े। तकलीफ यानी कि तकलीफ, ये बहुत ही तकलीफ से शुरू में देहात का ही स्कूल में पढ़ाई किए। मैट्रिक का परीक्षा देहाते से दिले और मैट्रिक का परीक्षा वो देहात से ही दिए। उकर बाद आगे कर पढ़ाई करे के लिए रांची आलें और से बेरा रातू रोड में अपन एगो छोटे मोटे घर बनाए ले लें। उसके बाद जो है आगे का पढ़ाई करने के लिए जो है वो रांची आते हैं और उस समय क्या करते हैं, रातू रोड में अपना एक छोटा मोटा घर बना लेते हैं। 1950 ईस्वी में आईकॉम कर लें, फिर 1956 ईस्वी में बीएल कर लें। तो 1950 ईस्वी में ये आईकॉम करते हैं, फिर 1956 ईस्वी में बीएल करते हैं। स्नातक शिक्षा तो वाणिज्य में होलक, मुदा नागपुरिया गीत मन मनक में बेस सबक रहे। स्नातक शिक्षा तो इनका वाणिज्य से हुआ, लेकिन मुदा यानी कि लेकिन जो है इनका नागपुरिया गीतों में बेसे यानी कि अच्छा सबक यानी कि शौक था, सबक लिखा है शौक को, सेह चलते सुंदर गीत मन और कविता मन लिख लें। इसी चलते हुए क्या किए, सुंदर गीत और कविता लिखे। अब सेवा और दूसरा काम उनका देखते हैं। तो प्रफुल्ल कुमार राय सन उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी से 1985 ईस्वी तक N C D C.
जो कि जिसे कि अब सीसीएल के नाम से जाना जाता है, उसको पहले एनसीडीसी के नाम से जाना जाता था सीसीएल को। तो उसमें ये उन्नीस सौ उनसठ से उन्नीस सौ पचासी ईस्वी तक उसमें नौकरी किए। हुआ उप कार्मिक प्रबंधक यानी कि प्रशासन का पद में थे वो, वहाँ वो उप कार्मिक प्रबंधक के रूप में पद के रूप में काम किए थे। इकर मध्य उन्नीस सौ साठ में नागपुरी भाषा परिषद कर स्थापनाओं कर लें। इकर मध्य यानी कि इसी बीच में जो है उन्नीस सौ साठ ईस्वी में नागपुरी भाषा परिषद का स्थापना किए। ये नागपुरी पत्रिका में निकाले और ये जो है नागपुरी पत्रिका भी निकाले। छपल रचना मन, इनका जो है छपा हुआ रचना के बारे में दिया गया है, कौन कौन सा रचना है। इनकर सोनझर कहानी और गीत संग्रह उन्नीस सौ सत्तर ईस्वी में छपलक। तो बहुत ही महत्वपूर्ण इनका ये संग्रह है, पहले भी हम बता दिए थे, गीत पढ़ा रहे थे उसमें। तो इनका जो है सोनझर और एक रिंगचिंगिया, ये दो बहुत महत्वपूर्ण इनका पुस्तक है जो कि कहानी और गीत का संग्रह है। तो सोनझर जो है उन्नीस सौ सत्तर ईस्वी में छपा। इकर अलावे आदिवासी छोटा नागपुर, अलावे होगा यहाँ, अलावे आदिवासी छोटा नागपुर संदेश और नागपुरी कर पत्रिका मन में नागपुरी गीत कहानी निबंध मने छपलक। इसके अलावे जो है इनका जो है आदिवासी पत्रिका छोटा नागपुर संदेश और नागपुरी कर पत्रिका जो भी था उसमें इनका जो है गीत कहानी और निबंध छपता था। सोनझर बंगला प्रेस रांची से छपलक। रांची विश्वविद्यालय से उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में रिंगचिंगिया छपलक। तो ये दोनों पॉइंट को आपको याद रखना है, सोनझर और रिंगचिंगिया, ये इनका पुस्तक था, गीत और कहानी संग्रह था। और जो है रिंग सोनझर कहाँ से छपा था? बंगला प्रेस से, और रांची विश्वविद्यालय से उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में रिंगचिंगिया छपा था। बेछपलक रचना मन, बिना छपा जो रचना मन जो नहीं छप सका इनका, उनकर उपन्यास शंकर गोटेक जिंदगी नहीं छपा सकलक और ढेरे गीत कविता मन एखनो बे छपाला है। उनका उपन्यास जो था शंकर गोटेक जिंदगी ये नहीं छपने सका, तो ये भी आपको याद रखना है। इनका उपन्यास है शंकर गोटेक जिंदगी, ये क्वेश्चन पूछा जाएगा, नहीं छपा सकलक। और दूसरों गीत कविता मन एखनो बेछपाल, यानी कि अभी भी वो नहीं छपा है। हाल हो वो हमेशा नागपुरी भाषा साहित्य कर सेवा में लागल रहे। हाल हो यानी कि उनका बहुत सा रचना नहीं छपा, फिर भी वो जो है हमेशा नागपुरी भाषा साहित्य के सेवा में लगे रहे। उपलब्धि, उनका उपलब्धि के बारे में देखते हैं। विक्रमशिला हिंदी विद्यापीठ भागलपुर में इनके साहित्य वाचस्पति कर मानद उपाधि से सम्मानित करल गया। तो विक्रमशिला हिंदी विद्यापीठ भागलपुर में जो है उसमें इनको ये सम्मान मिला है। काव्यगत विशेषता, उनका काव्यगत विशेषता क्या है? तो कवि कर एगो कविता फागुन में फागुन कर आयक चित्रण आहे तो उकर जायको वर्णन आहे। तो कवि जो है प्रफुल्ल कुमार राय जी का एक कविता दिया गया है इसमें फागुन, तो फागुन में जो है फागुन का आने का चित्रण है, तो उसका जायको यानी कि उसका जाने का भी चित्रण है। फागुन का आने का चित्रण है फागुन महीना का, तो जाने का भी चित्रण है। ये एक गीत कविता है फागुन। कवि कर एक क्षण जीव कहेला कि फागुन आवी, तले दूसरे है क्षण में जीव कहेला कि फागुन तो आयक लायक है। कवि का एक क्षण यानी कि एक पल में जीव यानी कि एक क्षण में उनका दिल कहता है, जान कहता है कि फागुन तो आवी, फागुन तो आएगा, तले यानी कि उसके बाद जो है दूसरा ही क्षण में कवि का जो जीव है, जान है, वो क्या कहता है कि फागुन तो आयक लायक है, फागुन तो आ रहा है। फिर कखन नी कखन कौन बटले झमकते लुझकते फागुन आ जाए। फिर कखन नी कखन यानी कि कब ना कब जो है कौन बटले यानी कि किस तरह से झमकते हुए, झमकते हुए माने कि पानी का झमक के साथ, फुहार के साथ, लुझकते यानी कि लुझकते कहते हैं झुक के चलने का, यानी कि झमकते लुझकते जो है फागुन जो है किधर से आ जाता है। तो उस जो कविता है फागुन, उसका यहाँ पर लाइन भी दिया गया है। तो इसमें कविता से क्वेश्चन नहीं पूछेगा, हो सकता है ये दो लाइन पूछ दे देगा और पूछेगा कि ये किस कविता का है, तो थोड़ा सा याद करना ही होगा, बुक में दे दिया है। तो जीव कहलक फागुन आवी फागन फागुन आवी, तले ई जीव कहलक फागुन आवत है फागुन आवत है। यह सब गुने बुझे के माझे कखन नी कखन कौन बटले झमकते फागुन आला। जीव कह रहा है, दिल कह रहा है कि फागुन आएगा, आवी मतलब आएगा, फागुन आएगा। तले ई जीव कहलक फागुन आवत है। फिर ये जान कहता है कि फागुन का महीना जो है आ रहा है, फागुन का महीना आ रहा है। यह सब गुने बुझे में यानी कि यही सबको सोचने समझने में माझे यानी कि बीच में, इसी को सोचने समझने के बीच में जो है कखन नी कखन यानी किधर ना किधर से किस तरफ से जो है झमकते फागुन आ जाता है। तो इसका अर्थ जो है यहीं पर पहले ही दे दिया था। फागुन कर आवल पाछे प्रकृति में का बदलाव होवेला उकरो सुपट वर्णन करला है। फागुन आने के बाद जो है, फागुन महीने के आने के बाद जो है प्रकृति में क्या बदलाव होता है उसका भी सुपट वर्णन जो है किया गया है। फागुन आले धरती आकाश बतास गछ वृक्ष में रौद में छाई में सुंदरता मच जाएला। फागुन महीने के आने से, फागुन के आने से क्या होता है, धरती में, आकाश में, बतास में यानी कि धरती में, आकाश में, हवा में, पेड़ पौधों में, रौद यानी कि धूप में, छाह में सुंदरता जो है मैस जाएला यानी कि मिल जाता है। वन में वन फूल फूलेला और जंगलों में क्या होता है, वन फूल, जंगली फूल जो है खिलता है। फागुन कर साज श्रृंगार उसने होवेला जैसन बिरहनी कर आस। तो फागुन महीना का जो साज और श्रृंगार होता है तो वैसा ही होता है जैसे बिरहनी। बिरहनी हम लोग पहले ही बता चुके हैं, जिसका मतलब कोई प्रेमी जो है बाहर हो, वो अकेली हो, बिरहन उसी को कहा जाता है, जिसका पति या प्रेमी से वह दूर हो। ये बार बार आ रहा है बिरहनी, सब बहुत बार समझा चुके हैं। तो फागुन का साज श्रृंगार वैसा ही है जैसे, जैसे कि एक बिरहनी का आस है, उम्मीद है, इंतजार है। गछ वृक्ष का डायर में नवा नवा लुदलुदाल पतई निस्केला। गछ वृक्ष यानी कि पेड़ पौधों के डाल में जो है नया नया लुदलुदाल यानी कि कैसे लुदलुदाल यानी कि भरा पड़ा, मतलब बहुत ज़्यादा नया नया कोमल पत्ता जो है निकलता है। परास और सेमर फुटकल और कुसुम कतना नी कतना रंग मन से भींग जाएला। पलास और सेमल का फूल और फुटकल ये भी बताए हैं, एक पेड़ होता है उसका साग पत्ता को खाते भी हैं, वह शुरू शुरू में नोकीला रहता है। कुसुम का फूल कितना ना कितना रंग से जो है मन जो है भींग भींग जाता है। उसके बाद फिर चार लाइन दिया है उसी गीत का। फागुन कर साज और सिंगार धधक उठलक सेमर और परास, जैसन धधकेला कोनो बिरहनी कर आस, मन करे तरास अनुपम अभिलाष, नवा नवा लुदलुदाल पतई चिकन फुटकल कुसुम और फुटकल रुख मन में। तो ये इसका पहले ही अर्थ दे दिया है और उसी को जो है बाद में लिखा गया है कि फागुन का जो है साज और श्रृंगार है, धधक उठता है सेमल का और पलास का फूल जो है ऐसे धधकता है जैसे बिरहनी का जो है आस है, उम्मीद जो है कैसे अचानक से धधक उठता है, ज्वाला भड़क उठता है। मन करे तरास, मन तरास करता है, अनुपम अभिलाष और नया नया जो है नया नया पत्ता जो है कोमल पत्ता, चिकना पत्ता, फुटकल का, कुसुम का और फुटकल का ही वही पत्ता को लिखा है। तो इसमें अर्थ दे दिया है, इसलिए आप लोग को ज़्यादा चिंता नहीं करना है और इसका अर्थ नहीं पूछेगा। फागुन कर बिहान में जखन दूर क्षितिज बटले सूरज देवता उगे ना, से पर कतई नहीं कतई बरन का चरई मनक चेरे बेरे गूंज उठेला। तो फागुन के सुबह में जब जखन यानी कि जब जो है दूर क्षितिज की तरफ से जो है सूरज देवता उगते हैं, उस समय जो है कितना न कितना बरन यानी प्रकार, कितना न कितना प्रकार का जो है चिड़िया का चेरे बेरे यानी कि चहचहाहट जो है गूंज उठता है। यानी कि फागुन के सुबह में जब क्षितिज के तरफ से सूरज, क्षितिज कहते हैं जहाँ आसमान और ज़मीन मिलता हुआ प्रतीत होता है, तो वहाँ से जब सूरज देवता उगते हैं तो उस समय ऐसे ऐसे समय में जो है कितना ना कितना तरह का चिड़ियों का जो है आवाज़ जो है चहचहाहट जो है गूंज उठता है, चेरे पेरे यानी कि चरचराहट। उगत सूरज बेरा मुखरित होलक कतई बरन बरन कर चरई कर चेरे बेरे रन बन में जागलक अंदोर। तो उसी का ये इसका अर्थ है, पहले ही अर्थ दे दिया है कि सूरज जो है उगत सूरज बेरा मुखरित होलक और कतई बरन कर चराई तरह तरह का चिड़िया जो है चेरे बेरे जो है रन बन में जागलक अंदोर और अन, जंग, जंगल में रन बन में क्या हो रहा है, उजाला जागा, अंदोर यानी कि उजाला। उसने फागुन कर चांदनी रायतों कर बखान करते कवि कहे न कि गोटा लीला आकाश का तरंगन माझे चांद उगला है। वैसे ही फागुन का चांदनी रात का भी बखान करते हुए कवि कहते हैं कि पूरा जो है नीला, लीला यानी कि नीला आकाश के तरिंगन माझे चांद उगल है, तारों के माझे यानी कि बीच में चांद उगा हुआ है, जेकर से गोटा वन में इंजोरिया पसरल है, जिससे कि पूरे पूरा वन में जंगल में जो है उजाला फैला हुआ है, पसरल है यानी कि फैला हुआ है। गोटेक अंबर में तरिंगन कर माझे किलई नाचत है धोवल चांद उझल के टहटहाल इंजोरिया। तो अर्थ पहले दे दिया है, तो गोटे अंबर में पूरे आकाश में जो है तारों के बीच में किलक उठ रहा है, किलक उठना, खुशी से किलक उठना। नाचत है धोवल चांद, नाच रहा है धोया हुआ चांद, मतलब साफ सुथरा चांद दिख रहा है। और उझल रहा है क्या, टहटहाल इंजोरिया, यानी कि टहटहाल यानी कि बहुत ज़्यादा उजाला को क्या कर रहा है, उझल रहा है, यानी कि गिरा रहा है, अपना उजाला को वह गिरा रहा है, दे रहा है। फागुन आवेला तो जाबो करेला, फागुन आता है तो फागुन जाता भी है। फागुन कर गेले उकर साज और सिंगारो चल जाएला, फागुन के जाने के साथ ही उसका साज और सिंगार भी चला जाता है। आशा और अभिलाष, अभिलाषो नहीं रहता, आशा और अभिलाषा भी नहीं रहता है। मुदा ई दुई दिनक जिंदगी में इकर डहर में दोसर के तनी मनी सुख देख चाहे। मुदा यानी कि लेकिन इस दो दिन के ज़िंदगी में और इसके रास्ते में दोसर के यानी कि दूसरों को भी थोड़ा बहुत तनी मनी यानी कि थोड़ा थोड़ा बहुत जो है सुख देना चाहिए। जैसने फागुन, जैसे फागुन अपन श्रृंगार करके दोसर के सुख देल, उसने हमरों के अपन जिंदगी में दोसर के बगरा सुख देख चाहिए। जिस तरह से फागुन जो है अपने आप का श्रृंगार करके दूसरों को सुख देती है, उसी तरह हम लोग को भी अपना ज़िंदगी में है दूसरों को जो है बगरा यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा सुख देना चाहिए। दूसरों को ज़िंदगी में सुख हम लोग को भी देना चाहिए, उसके खुशी में गम में हिस्सा बटाना चाहिए और उनको खुशी देने का प्रयास करना चाहिए। यही धर्म है और यही कर्म है, बस इतने कुन सत है और बस इतना ही सा तो सत, सत है। आपन और अपन सर्वस्व के बिल, बिल माइको नहीं, इतने कुन धर्म इतने कुन कर्म इतने कुन सत। अपना और अपना सर्वस्व को जो है कभी मिटने नहीं देना है। इतने, इतने कुन यानी कि इतना ही सा तो, इतना ही थोड़ा तो धर्म है, इतना ही सा तो कर्म है और इतना ही सा तो सच है। राय जी कर कविता में यदि फागुन का सुंदरई कर वर्णन आहे तो एगो दोसर कविता डहर में नागपुरी कर माटी से गढ़ल गांधी बाबा कर बखान करल है। तो इस जो है इसमें जो निबंध दिया गया है इसमें जो है प्रफुल्ल कुमार राय जी का दो रचना के बारे में जिक्र किया गया है, एक तो है फागुन और दूसरा है डहर। तो ये दोनों पॉइंट को आपको याद कर लेना है। तो उनका दूसरा जो कविता है डहर में नागपुरी का मिट्टी से गढ़ा हुआ गांधी जी का जो है बखान किया गया है, उनके बारे में बखान किया गया है। एक राग दे हमरे एक ही, एक राग दे हमरे जवान ही, राग दे हमरे कर भारत है, एक राग और दे और खूबे जोर से दे हमरे इंसान ही। तो यहाँ पर जो है गांधी जी के बारे में लिखा गया है कि उनका कहना है कि एक ही राग में हम लोग को क्या कहना है कि हम लोग एक ही जवान हैं और हम लोग भारत के ही हैं। मतलब हम लोग जैसे बोलते हैं ना, हम हिंदू मुसलमान क्रिश्चियन, वैसा हम लोग को कभी नहीं कहना है। हम लोग एक ही हैं, एक ही मिट्टी से पैदा हुए हैं, एक ही है हमारा जात, हमारा धर्म सारा एक ही है और एक ही राग से हम लोग को क्या करना है, इसका रक्षा करना है। और खूबे जोर से हम, हम लोग एक ही इंसान है, इसका हम लोग को खूब जोर से जो है इस बात का बखान करना है, तो उसके बारे में अभी नीचे दिया गया है वर्णन। यहाँ गांधी बाबा कहे ना कि हमरे एक राग में एक आवाज़ में कहे चाहे कि हमरे भारत माए कर जन्मल सौभे कोई एक है कि। तो यहाँ गांधी बाबा जी, गांधी जी कहते हैं कि हम लोग जो है को एक राग और एक ही आवाज़ में कहना चाहिए कि हम लोग जो है भारत माँ के जन्मे हुए सभी कोई एक ही हैं। हमरे झगड़ा झंझट नहीं चाहला, हम लोग जो है कोई भी लड़ाई झगड़ा नहीं चाहते हैं। हमरे कर चुप्पी कर ई मतलब ना लगावें कि हमरे कमज़ोर आए। हम लोग का चुप्पी का ये मतलब कभी मत लगाइएगा कि हम लोग कमज़ोर हैं। क्या है कि यह हमरे का धर्म कर्म और शान है, क्योंकि हमारा यही धर्म है, कर्म है और शान भी है। नागपुरी कर आपन ठेठ नवरस गंध में भिनल इनकर गीत और कविता में संवेदना है। तो नागपुरी का जो है अपना ठेठ, ठेठ कहते हैं एकदम प्योर, नवरस में, नए रस में जो है गंध में, उसके गंध में भीना हुआ, भीनल यानी कि भीना हुआ जो है ठेठ यानी कि एकदम प्योर नवरस में, नागपुरी का प्योर नवरस में इनका गंध में भीना हुआ जो इनका गीत और कविता और संवेदना है, उसमें जो है संवेदना है। गद और पद दोनों में अबोध गति आया है। इनके गद और पद दोनों में जो है अबोध गति है, कला कर बारीकी है और इनके कला का बारीकी इसमें झलकता है। जे नागपुरी साहित्य के इंजोत करेला, जो नागपुरी साहित्य को उजाला करता है और रोशनी देता है। इनका साहित्य में कहानी, लेख और उपन्यास आए। इनके साहित्य में कहानी है, लेख है और उपन्यास मिलता है। जेकर भाषा शैक्षी यानी कि शैली होगा यहाँ पर, भाव और उद्देश्य उनके सबकर से ऊंच ठाव देवला। जिसका भाषा शैली है, भाव और उसका उद्देश्य जो है उनको सबसे ऊंचा जगह देता है, ठाव यानी कि जगह देता है, उनको सबसे अलग बनाता है, उनको सबसे ऊंचा जगह देता है। किनको? प्रफुल्ल कुमार राय जी को। तो यहाँ पर जो है एक बुक का हुआ। अब जो है दूसरा बुक में बहुत ज़्यादा नहीं है, थोड़ा सा है प्रफुल्ल कुमार राय जी के बारे में। ये बुक का नाम है नागपुरी कवि और उनका काव्य, इससे भी पढ़ना है तो इसमें थोड़ा सा है, जब हम गीत कविता पढ़ा रहे थे तो बता चुके थे। तो प्रफुल्ल कुमार राय नागपुरी भाषा साहित्य के नवोत्थान में आजीवन सक्रिय रहे। ये नागपुरी भाषा परिषद रांची के संस्थापक सदस्य थे, मैंने बताया 1960 ईस्वी में किए थे। नागपुरी और झारखंड की सभी भाषाओं को रांची विश्वविद्यालय में प्रतिष्ठित करने में इनका महत्वपूर्ण भूमिका रही है। श्री राय का जन्म सीसई थाना के पहाड़ बंगरू में 8 दिसंबर 1920 ईस्वी को हुआ था। तो यही यहाँ पर डिफरेंस दे दिया है बीपी केसरी जी का बुक में। वहाँ पर क्या था, वहाँ पर जो है 8 फरवरी था 1932 और यहाँ 8 दिसंबर 1920 लिखा है। इनके पिता का नाम राम किशोर राय था। यहाँ पिता का नाम भी आया तो याद रख लीजिएगा, राम किशोर राय था। इनकी पढ़ाई लिखाई भरनों में हुई थी। इनका जीवन बहुत संघर्षमय था। इन्होंने अपनी मेहनत से बीकॉम और बीएल की डिग्री हासिल की। कई सरकारी दफ्तरों में नौकरी करते हुए ये एनसीडीसी से सेवानिवृत्त हुए, यानी कि वही एनसीडीसी सीसीएल से नहीं एचईसी से ये सेवानिवृत्त हुए थे।
श्री राय ने नागपुरी गद्य पद्य को आधुनिकता का क्लेवर दिया। इन्होंने नागपुरी के कहानी, उपन्यास, निबंध के साथ नए ढंग के गीत और कविता लिखे। इनकी दो पुस्तकें प्रकाशित है, सोनझर, रिंगचिंगिया। इनके बारे में डिटेल से बता दिए। इनका देहांत जो है रांची में 7 फरवरी 1991, तो एक दिन इसमें बढ़ा दिया है। वहाँ 6 फरवरी 1991 है उस पुस्तक में और यहाँ 7 फरवरी 1991 दिया गया है। तो यहाँ पर इस पुस्तक में बस इतना ही है। तो अब इसका क्वेश्चन आंसर भी इसी वीडियो में कर लेते हैं। चलिए क्वेश्चन आंसर देखते हैं। क्वेश्चन आंसर को करते करेंगे उससे पहले बता दें कि जो लोग अभी तक सोच ही रहे हैं क्लास ज्वाइन करने का, वो बिल्कुल देर ना करें और कुछ पैसा बचाने के चक्कर में आप फंस जाइएगा। कोर्स जो है अब कंप्लीट हो जाएगा बहुत जल्द ही। तो जल्दी से ऐप डाउनलोड कीजिए, STUDY PRE QUESTIONS, और क्लास ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ सारा कुछ दिया जा रहा है, PDF, chapter wise question, chapter wise MCQ, वो भी अनलिमिटेड अटेम्प्ट के साथ। तो इतना सारा कुछ जो है इतना कम प्राइस में आपको कहीं नहीं मिलेगा। और क्वेश्चन का लेवल तो आप अभी खुद देख लीजिएगा। प्रफुल्ल कुमार राय का जन्म कब हो रहा है, तो क्वेश्चन इस तरह से पूछेगा। तो अभी इसमें जो है हम जो बुक था शुरू में जो बताया उन्हीं से हम लिए हैं, 8 फरवरी 1932। हालांकि इसमें दो बुक है, अलग-अलग दिया है। प्रफुल्ल कुमार राय का जन्म कहाँ हो रहा है, तो जन्म तो वहीं हुआ था पहाड़ बंगरू सिसई में। पहाड़ बंगरू पहले रांची में पड़ता था, अब गुमला में है। प्रफुल्ल कुमार राय का मृत्यु कब होलक, तो प्रफुल्ल कुमार राय जी का मृत्यु कब हुआ था, तो ये हुआ था 6 फरवरी 1991 को। छः फरवरी, सॉरी, छः फरवरी 1991 ईस्वी को, जो कि 7 फरवरी दिया है एक बुक में, नागपुरी कवि और उनका काव्य बुक में 7 फरवरी दे दिया है। तो ज़्यादा उलझना नहीं है, ऐसा क्वेश्चन हो सकता है, नहीं पूछेगा। प्रफुल्ल कुमार राय मैट्रिक कर परीक्षा कर बाद कर पढ़ाई करे कहाँ गेला, और हो सकता है वैसा ऑप्शन, ऑप्शन नहीं रहेगा, क्वेश्चन तो पूछ देगा, अगर 32 रहेगा तो 20 नहीं रहेगा, तो इसलिए आप लोग को टेंशन नहीं लेना है। प्रफुल्ल कुमार राय मैट्रिक कर परीक्षा कर बाद कर पढ़ाई करे कहाँ गेले, तो मैट्रिक के परीक्षा का बाद का पढ़ाई करने के लिए ये रांची जाते हैं। कहाँ चले जाते हैं, रांची चले जाते हैं। प्रफुल्ल कुमार राय पढ़े के बेरा कहाँ एगो छोट मोट घर बना ले लें, तो छोटा मोटा एक डेरा बना लेते हैं, कहाँ बस रातू रोड रांची में। तो सही आंसर क्या हो जाएगा, रातू रोड रांची में। प्रफुल्ल कुमार राय कौन ईस्वी में आईकॉम कर लें, तो प्रफुल्ल कुमार राय जी किस ईस्वी में आईकॉम करते हैं, तो ये करते हैं 1950 ईस्वी में। कब, 1950 ईस्वी में आईकॉम करते हैं। प्रफुल्ल कुमार राय कौन ईस्वी में बीएल कर लें, तो बीएल कब करते हैं, 1956 ईस्वी में। सही आंसर क्या हो जाएगा, 1956 ईस्वी में ये बीएल करते हैं। प्रफुल्ल कुमार राय का स्नातक शिक्षा कहाँ में हो रहा है, तो इनका स्नातक शिक्षा जो है किस में हुआ था, तो वाणिज्य में हुआ था। तो सही आंसर क्या हो जाएगा, वाणिज्य में। सारा क्वेश्चन बनाया है वो भी टाइप करके। प्रफुल्ल कुमार राय कब से कब तक एनसीडी यानी कि सीसीएल में, सीसीएल ही है, थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाता है, एचईसी भी कहीं बोल दिए हैं।
सीसीएल में नौकरी कर रहे हैं। तो ये सीसीएल में कब जो है नौकरी किए थे, कब से कब? तो उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी से उन्नीस सौ पचासी ईस्वी। कब? उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी से उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में तक जो है काम किए थे। प्रफुल्ल कुमार राय कौन ईस्वी में नागपुरी भाषा परिषद कर स्थापना कर लें? तो नागपुरी भाषा परिषद की स्थापना कब किए थे? उन्नीस सौ साठ ईस्वी में। इनकर छपल सोनझर और रिंगचिंगिया कैसन संग्रह है? तो इनका जो रचना है सोनझर और रिंगचिंगिया बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसको तो आपको एकदम भूलना नहीं है। तो ये गीत और कहानी संग्रह है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? गीत और कहानी संग्रह। इनकर सोनझर पुस्तक बंगला प्रेस से कौन ईस्वी में छपलक? तो इनका जो है सोनझर पुस्तक कहाँ बंगला प्रेस से कौन ईस्वी में छपता है? तो उन्नीस सौ सत्तर ईस्वी में छपता है। और कहाँ से छपता है उसको भी याद रखिएगा, हम क्वेश्चन नहीं बनाए हैं, बहुत क्वेश्चन हो जाता है। बंगला प्रेस से छपा था और कब? उन्नीस सौ सत्तर ईस्वी में। तो दोनों पॉइंट आपको याद रखना है। प्रफुल्ल कुमार राय का रिंगचिंगिया पुस्तक रांची विश्वविद्यालय से कब छप रहे? तो रिंगचिंगिया जो है, रिंगचिंगिया कहते हैं कलरफुल को, रंगीन को। ये अगर कहीं पूछ देगा रिंगचिंगिया कर माने का बोले तो याद रख लीजिए। रांची विश्वविद्यालय से छपा था ये, कब छपा था? उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में। और कहाँ से? तो रांची विश्वविद्यालय से। इसको भी याद रखना है, दोनों को याद रखना है। प्रफुल्ल कुमार राय कर कौन उपन्यास नहीं छपाए सकलक? तो प्रफुल्ल कुमार राय जी का कौन सा उपन्यास नहीं छपने सका है? तो शंकर गोटेक जिंदगी। तो ये पॉइंट भी एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है निबंध में, तो इसको भी आपको याद रखना है। प्रफुल्ल कुमार राय के कौन संस्थान से साहित्य वाचस्पति कर मानद उपाधि से सम्मानित करल गया है? तो कौन सा संस्थान था ये? विक्रमशिला हिंदी विद्यापीठ भागलपुर से। कहाँ से? विक्रमशिला हिंदी विद्यापीठ भागलपुर से। एक हिंदी विद्यापीठ देवघर में भी है, जो कि झारखंड जीके में पूछा जाता है। जीव कहलक फागुन आवी फागुन आवी देवल पंक्ति कर कौन रच, कौन रचना से लेवल जाए है? दिया हुआ पंक्ति जो है कौन रचना से लिया गया है? तो हो सकता है ऐसा क्वेश्चन बना दे, तो दो ही रचना दिया गया है तो याद रख सकते हैं। तो जीव कही फागुन आवी, तो फागुन जो कविता है ये प्रफुल्ल कुमार राय जी का है और ये रचना का नाम ही है फागुन। तो दोनों चीज़ याद रखिएगा, रचना के रचनाकार कौन है और ये रचना कौन है। फागुन रचना में कवि प्रफुल्ल कुमार राय के कर आवेग चित्रण कर है। तो फागुन आवी, फागुन रचना में कवि किसका आने का और किसका जाने का चित्रण किए है? तो फागुन का, फागुन महीने का। फागुन आले कहाँ कर सुंदरता मोर जायक बात कवि प्रफुल्ल कुमार राय अपन रचना फागुन में कह हैं। मैस जायक, मैस होगा।
यानी कि मिल जाने का, कहाँ सुंदरता जो है मिल जाने का बात जो है कवि प्रफुल्ल कुमार राय अपना रचना फागुन में किए हैं। तो धरती, आकाश, बतास में, हवा में, गछ वृक्ष में, रौद और छाया में, धूप और छाया में। तो सही आंसर क्या होगा? देवल सौ ये सारा पॉइंट आया है। कवि प्रफुल्ल कुमार राय अपन रचना फागुन में फागुन कर श्रृंगार कर तुलना केकर से कर रहे हैं? तो कवि जो है प्रफुल्ल कुमार राय अपना रचना फागुन में फागुन का श्रृंगार का तुलना किससे किए हैं? तो एक बिरहनी का आस से, बिरहनी कर आस से। सही आंसर क्या होगा? Option D. फागुन गीत से हमरे मन के का सीख मिलेला? फागुन गीत से हम लोगों को क्या सीख मिलता है? तो हम लोग को यही सीख मिलता है कि हमरे मन के दोसर के बगरा सुख देवे के चाहिए, हम लोगों को जो है दूसरों को ज़्यादा सुख देना चाहिए। प्रफुल्ल कुमार राय जी कर कौन कविता में गांधी बाबा कर बखान करला है? तो प्रफुल्ल कुमार राय जी का कौन सा कविता है जिसमें गांधी जी का बखान किया गया है? तो उसका नाम है डहर। तो दो ही रचना आया है, एक फागुन और एक डहर, दोनों को याद रखना है। एक राग दे हमरे एक ही, एक ही, एक राग दे हमरे जवान ही, देवल पंक्ति कौन रचना से लेवल जाए? तो ऐसा पूछा जा सकता है। तो ये डहर रचना का है, डहर कविता का है और रचनाकार है प्रफुल्ल कुमार राय जी। प्रफुल्ल कुमार राय का डहर रचना जो रचना है डहर, उसके अनुसार जो है गांधी बाबा हम लोग को क्या कहते हैं? तो गांधी जी हम लोग को क्या कहते हैं कि हम लोग जो है हमरे के एक राग में एक आवाज़ में कहे चाहे कि हमरे भारत माय कर जन्मल सौभे कोई एक है कि हमरे झगड़ा झंझट नहीं चाहिए, हमरे का चुप्पी कर मतलब ई ना लगावें कि हमरे कमज़ोर है, यानी कि हम लोग का चुप्पी का मतलब आप ये मत समझिए कि हम लोग कमज़ोर हैं। तो ये सारा पॉइंट जो है बिल्कुल सही है, गांधी जी का यही कहना है डहर रचना में। प्रफुल्ल कुमार राय कर साहित्य में का भेटात रहे? तो प्रफुल्ल कुमार राय जी का साहित्य में कहानी, लेख, उपन्यास ये सभी कुछ मिलता था। दादा का नाम से हामिन कर बीच कौन साहित्यकार प्रचलित है? हालांकि ये कहीं आपको मिला नहीं है, हम लोग पढ़े हैं, लेकिन इनको दादा के नाम से जाना जाता था। तो ये दादा के नाम से जाना जाता था प्रफुल्ल कुमार राय जी को। हालांकि इससे और डिटेल में अगर इनके बारे में जानना चाहते हैं, हालांकि सिलेबस में नहीं दिया है, तो आप यूट्यूब में सर्च कर सकते हैं प्रफुल्ल दा एक नज़र, जिसमें कि हम बनकेवरा में इनके बारे में जो पूरा डिटेल से पढ़ाए हैं। हालांकि इससे बाहर क्वेश्चन नहीं पूछेगा, फिर भी अगर कोई पढ़ना चाहते हैं तो यूट्यूब में देखिएगा, STUDY PRE QUESTIONS में आपको मिल जाएगा। और जो लोग अभी तक क्लास से नहीं जुड़ रहे हैं और इधर उधर भटक रहे हैं, एक जगह आ जाइए और आराम से सारा क्लास कीजिए, सारा एमसीक्यू, सारा चैप्टर वाइज क्वेश्चन आंसर और चैप्टर वाइज टेस्ट सारा कुछ मिलेगा। और जो है मात्र फीस भी बहुत ही कम है, 500 रुपया आप बचाने का चक्कर में लगे हुए हैं तो आपको पछताने के अलावा कुछ हासिल होने नहीं जा रहा है। तो अभी भी ये लास्ट चांस है, जितना जल्दी हो सके क्लास से जुड़ जाइए। ऐप डाउनलोड कीजिए STUDY PRE QUESTIONS, या मेरा नंबर है 8409006632, इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं और कोई भी जानकारी हो आप प्राप्त कर सकते हैं।
हर तरह का आपको हेल्प किया जाएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। Thanks for watching.